क्रिस्टियानो रोनाल्डो का जीवन परिचय, जीवनी, लाइफ स्टोरी, बायोग्राफी, वेतन, कुल संपत्ति, नेटवर्थ, ऊंचाई, हिस्ट्री, रिकॉर्ड, विवाद, धर्म, पुरस्कार, वर्तमान team Cristiano Ronaldo biography in Hindi, net worth, age, wife, girlfriend, children, Instagram. Cristiano Ronaldo का नाता फुटबॉल खेल से हैं और ये एक काफी फेमस फुटबॉल खिलाड़ी हैं। एक गरीब परिवार में जन्मे क्रिस्टियानो ने बेहद की कम उम्र में फुटबॉल खेलना शुरू कर दिया था और इनका चयन अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टीम में महज 18 साल की आयु में ही हो गया था। काफी कम समय के अंदर ही क्रिस्टियानो अपने खेल के जरिए लोगों के दिलों में जगह बनाने में कामयाब हो गए थे और इस वक्त ये दुनिया के सबसे प्रसिद्ध प्लेयर बन गए हैं। आय के मामले में भी क्रिस्टियानो दुनिया के अन्य खिलाड़ियों से काफी आगे हैं और इनका नाम दुनिया के सबसे अमीर खिलाड़ी की लिस्ट में सबसे प्रथम नंबर पर आता है। लेकिन इस ऊंचाई तक पहुंचने के लिए क्रिस्टियानो ने अपने जीवन में काफी स्ट्रगल भी किया है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो का जीवन परिचय। पूरा नाम full name Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Nick name nick name C Ronaldo, C R सात, रोनी, रॉकेट रोनाल्डो। जन्मदिन बर्थडे पाँच फरवरी उन्नीस सौ पचासी। जन्मस्थान बर्थ प्लेस फंचल मदीरा पुर्तगाल। राशि जोडियक कुंभ। नागरिकता सिटीजनशिप सेंटो एंटोनियो। गृह नगर होमटाउन। शिक्षा एजुकेशन स्कूल का नाम कॉलेज यूनिवर्सिटी। धर्म रिलीजन कैथोलिसिज्म। घर का पता होम एड्रेस। भाषा का ज्ञान लैंग्वेज पुर्तगाली और अंग्रेजी। शौक लाइक्स। पेशा ऑक्यूपेशन पुर्तगाली पेशेवर footballer. Team team Spanish club Real Madrid एवं पुर्तगाल राष्ट्रीय team. Girlfriend girlfriends Georgina Rodriguez. बुरी आदतें बैड हैबिट्स। कुल संपत्ति नेटवर्थ 330 मिलियन डॉलर के आसपास। Facebook page Facebook page Facebook dot com Cristiano.
Instagram account Instagram account Instagram dot com Cristiano H L is equal to one. Cristiano Ronaldo का जन्म और परिवार, birth and family. Times Cristiano Ronaldo का जन्म 5 फरवरी सन 1985 में पुर्तगाल में हुआ था और इनके पिता का नाम जोस डिनिस अवियरो है, जो कि नगर पालिका में बतौर एक माली के रूप में कार्य किया करते थे। इनकी माता का नाम Maria Dolores dos Santos Aveiro है और वो घरों में जाकर खाना बनाने का काम करती थी। रोनाल्डो के परिवार में इनके माता पिता के अलावा इनका एक भाई और दो बहनें भी हैं और ये अपने भाई बहनों में से सबसे छोटे हैं। टाइम्स रोनाल्डो के कुल चार बच्चे हैं, जिनमें से इनके सबसे बड़े बेटे का नाम क्रिस्टियानो रोनाल्डो जूनियर है। इनके इस बेटे का जन्म 17 जून 2010 में हुआ था। हालांकि इनके बेटे की मां कौन है, इसके बारे में रोनाल्डो ने कभी भी खुलासा नहीं किया है। टाइम्स रोनाल्डो के अन्य बच्चों के नाम Mateo, Mateo, Eva Maria, Eva Maria और अलाना मार्टिनेज, अलाना मार्टिनीज है। मातेओ, मैटेओ और ईवा मारिया, ईवा मरिया रोनाल्डो के जुड़वा बच्चे हैं, जिनका जन्म 8 जून 2017 को सरोगेसी के जरिए हुए था, जबकि इनकी बेटी अलाना मार्टिनेज का जन्म 12 नवंबर 2017 को हुआ था और इनकी बेटी की मां इनकी वर्तमान की गर्लफ्रेंड है। परिवार के बारे में जानकारी, फैमिली इंफॉर्मेशन। पिता का नाम father's name Jose Dinis Aveiro. माता का नाम mother's name Maria Dolores dos Santos Aveiro. कुल भाई बहन सिबलिंग तीन। कुल बच्चे children Mateo, Eva Maria, Alana Martinez और क्रिस्टियानो रोनाल्डो जूनियर। रोनाल्डो की शिक्षा एजुकेशन। टाइम्स एक साधारण से परिवार में जन्मे रोनाल्डो ने किसी भी प्रकार की शिक्षा हासिल नहीं की है। टाइम्स कहा जाता है कि जब रोनाल्डो 14 वर्ष के थे तो उस समय इन्होंने अपने एक स्कूल के टीचर पर कुर्सी फेंक दी थी और ऐसा करने के कारण इन्हें स्कूल से निकाल दिया गया था। टाइम्स वहीं रोनाल्डो को बचपन से ही फुटबॉल खेलने का शौक था और वो अपना करियर इसी गेम में बनाना चाहते थे, इसलिए इन्होंने अपनी पढ़ाई को बीच में ही छोड़ दिया था। रोनाल्डो के पढ़ाई छोड़ने के फैसले में इनकी मां ने इनका साथ भी दिया था।
रोनाल्डो की जिंदगी से जुड़ी निजी जानकारी, personal information. Times Cristiano Ronaldo का नाम उनके पिता ने यूएस के राष्ट्रपति के नाम पर रखा है। दरअसल यूएस के राष्ट्रपति रोनाल्ड रीगन एक अभिनेता भी हुआ करते थे और क्रिस्टियानो के पिता इनके बहुत बड़े फैन थे। इसलिए जब क्रिस्टियानो रोनाल्डो का जन्म हुआ तो इनके पिता ने इनका नाम अपने पसंदीदा व्यक्ति के नाम पर रखा दिया था। टाइम्स रोनाल्डो एक बेहद ही गरीब परिवार में जन्मे थे और अपने एक इंटरव्यू के दौरान रोनाल्डो ने बताया था कि वो किस तरह से बेहद ही छोटे से घर में रहा करते थे और उनको अपना कमरा अपने भाई और बहन के साथ साझा करना पड़ता था। टाइम्स रोनाल्डो ने जब अपने फुटबॉलर बनने की बात अपने परिवार वालों को बताई थी तो उस समय रोनाल्डो के फुटबॉलर बनने के सपने में उनकी मां ने उनका काफी साथ दिया था और आज अपनी मां के स्पोर्ट के कारण ही रोनाल्डो एक बेहतरीन फुटबॉलर प्लेयर बन सके हैं। टाइम्स रोनाल्डो बचपन में रेसिंग हार्ट बीमारी से ग्रस्त थे और जब ये चौदह वर्ष की आयु में फुटबॉल खेलना सीख रहे थे तो उसी समय इनको अपनी इस बीमारी के बारे में पता चला था। टाइम्स इस बीमारी के चलते रोनाल्डो का फुटबॉल खेलना असंभव हो गया था, क्योंकि इस बीमारी से ग्रस्त लोगों का दिल ज्यादा तेजी से धड़कता है और ऐसे हालात में ज्यादा उछल कूद जानलेवा होती है। टाइम्स लेकिन रोनाल्डो के परिवार वालों को जब इनकी इस बीमारी का पता चला तो उन्होंने तुरंत ही रोनाल्डो का इलाज करवा दिया था और इलाज होने के कुछ ही दिनों के बाद रोनाल्डो ने आराम करने की जगह फुटबॉल खेलना शुरू कर दिया था। टाइम्स रोनाल्डो शराब, सिगरेट या किसी भी तरह का अन्य नशा नहीं करते हैं, क्योंकि अधिक शराब पीने के कारण इनके पिता की मृत्यु बावन वर्ष की आयु में हो गई थी और इसलिए रोनाल्डो ने इन सभी तरह की चीजों से दूरी बना रखी है। टाइम्स जिस वक्त रोनाल्डो अपने फुटबॉल करियर में कामयाब हो रहे थे, उसी समय रोनाल्डो की मां को कैंसर हो गया था, जिसके बाद रोनाल्डो ने अपनी मां का इलाज करवाया था और इस वक्त ये अपनी मां के साथ ही रहते हैं। टाइम्स बचपन में रोनाल्डो एंडोरिन्हा टीम का हिस्सा हुआ करते थे और इन्होंने इस टीम के लिए सन उन्नीस सौ बानवे से लेकर सन उन्नीस सौ पंचानवे तक खेला हुआ है।
रोनाल्डो की career, Ronaldo's career. Sporting CP club, Sporting CP club. Times 16 साल की उम्र में रोनाल्डो पुर्तगाल के स्पोर्टिंग सीपी क्लब का हिस्सा बन गए थे और इस दौरान इनके खेल से खुश होकर इनको स्पोर्टिंग की युवा टीम के मैनेजर द्वारा पदोन्नत किया गया था। टाइम्स महज एक साल के अंदर ही रोनाल्डो ने इस क्लब की अंडर 16 टीम, अंडर 17 टीम, अंडर 18 बी और फास्ट टीम के लिए खेलना शुरू कर दिया था और इस तरह से ये पहले ऐसे खिलाड़ी बन गए थे जिन्होंने केवल एक साल के अंदर इतनी तरक्की की थी। टाइम्स इस क्लब की ओर से ही इन्होंने अपना पहला प्राइमेरा लीगा प्राइमेरा लीग मैच साल 2002 में खेला था और ये मैच इन्होंने मोरेरेंस फुटबॉल क्लब के विरुद्ध खेला था। इस मैच में इन्होंने दो गोल भी किए थे। टाइम्स इस मैच में क्रिस्टियानो ने इतना अच्छा प्रदर्शन किया था कि कई फुटबॉल क्लब्स का ध्यान इनकी ओर आकर्षित हो गया था और ज्यादातर फुटबॉल क्लब इन्हें अपनी टीम का हिस्सा बनाना चाहते थे। टाइम्स इसी दौरान स्पोर्टिंग क्लब की टीम और मैनचेस्टर यूनाइटेड फुटबॉल क्लब की टीम के बीच एक मैच हुआ था। इस मैच में स्पोर्टिंग क्लब की टीम को तीन से एक गोल से जीत मिली थी और इस मैच में क्रिस्टियानो ने ही अकेले दो गोल किए थे। टाइम्स इस मैच के बाद मैनचेस्टर यूनाइटेड फुटबॉल क्लब ने क्रिस्टियानो को अपनी टीम में लेने का फैसला कर लिया था। टाइम्स साल 2003 में क्रिस्टियानो का मैच देखने के बाद सर एलेक्स फर्ग्यूजन, जो कि महान फुटबॉल प्रबंधकों में से एक थे, वो चाहते थे क्रिस्टियानो इंग्लैंड की ओर से फुटबॉल मैच खेले और मैनचेस्टर यूनाइटेड फुटबॉल क्लब का हिस्सा बने। टाइम्स सर एलेक्स फर्ग्यूसन के अलावा इंग्लैंड के महान फुटबॉल प्लेयर रियो फर्डिनेंड भी रोनाल्डो को अपनी टीम के साथी के रूप में देखना चाहते थे। क्रिस्टियानो का मैनचेस्टर यूनाइटेड फुटबॉल क्लब के साथ का सफर, Manchester United football club. Times साल 2003 में मैनचेस्टर यूनाइटेड फुटबॉल क्लब ने स्पोर्टिंग क्लब से पाउंड 24 की कीमत पर क्रिस्टियानो को खरीद लिया था और क्रिस्टियानो को अपने क्लब का हिस्सा बनाने के लिए मैनचेस्टर यूनाइटेड फुटबॉल क्लब द्वारा चुकाई गई ये कीमत काफी अधिक थी। Times Manchester United football club का हिस्सा बनने के बाद इन्हें कई तरह की ट्रेनिंग दी गई थी और इन ट्रेनिंग की मदद से क्रिस्टियानो अपने खेल को और निखारने में कामयाब हुए थे।
टाइम्स क्रिस्टियानो को मैनचेस्टर यूनाइटेड फुटबॉल क्लब की ओर से साल 2004 में हुए एफए कप, फा कप को खेलने का मौका मिला था और इस कप में क्रिस्टियानो ने बेहद ही अच्छा प्रदर्शन कर अपनी टीम को ये मैच जीतने में मदद की थी। टाइम्स साल 2004 में हुए एफए कप के फाइनल मैच में क्रिस्टियानो ने तीन गोल किए थे, जबकि साल 2006 तक क्रिस्टियानो ने अपने नाम कुल 26 गोल कर लिए थे। टाइम्स क्रिस्टियानो के अच्छे प्रदर्शन के चलते मैनचेस्टर यूनाइटेड फुटबॉल क्लब ने फिर से इनके कॉन्ट्रैक्ट को और बढ़ा दिया था और इस बार इनको 31 पाउंड मिलियन में खरीदा गया था। टाइम्स कॉन्ट्रैक्ट बढ़ने के बाद क्रिस्टियानो ने इस क्लब की ओर से खेलते हुए कुल 42 गोल अपने नाम किए थे और अपनी टीम को तीन प्रीमियर लीग ट्रॉफीज जीताने में मदद की थी। जानिए कैस पड़ा क्रिस्टियानो का नाम सी आर सात। टाइम्स साल 2006 से लेकर साल 2008 का समय क्रिस्टियानो की जिंदगी का काफी अच्छा समय साबित हुआ था और इसी दौरान मैनचेस्टर यूनाइटेड फुटबॉल क्लब ने क्रिस्टियानो को जर्सी नंबर सात दी थी। टाइम्स ये jersey number Manchester United football club के महान खिलाड़ियों से जुड़ा हुआ था, इसलिए क्रिस्टियानो ये जर्सी लेने से डर रहे थे, लेकिन उनके मना करने के बावजूद भी उनको सात नंबर की जर्सी दे दी गई। टाइम्स ये नंबर क्रिस्टियानो के लिए काफी लकी साबित हुआ और धीरे धीरे क्रिस्टियानो को सी आर सात सी आर सात के नाम से बुलाया जाने लगा। रियल मैड्रिड क्लब से जुड़े क्रिस्टियानो रियल मैड्रिड। टाइम्स साल 2009 में मैनचेस्टर यूनाइटेड फुटबॉल क्लब को छोड़ क्रिस्टियानो रियल मैड्रिड क्लब से जुड़ गए थे। डॉट ये क्लब स्पेन देश से जुड़ा हुआ यह एक फुटबॉल क्लब है और इस क्लब ने इन्हें करीब पाउंड 80 मिलियन में खरीदा था। टाइम्स इस टीम का हिस्सा बनने के बाद क्रिस्टियानो को 9 नंबर की जर्सी दी गई थी, क्योंकि सात नंबर की जर्सी इस टीम के खिलाड़ी राउल रॉल के पास थी। हालाँकि राउल ने अपनी ये जर्सी क्रिस्टियानो के लिए छोड़ दी थी और इस तरह से इन्हें एक बार फिर से सात नंबर की जर्सी मिल गई थी। टाइम्स रियल मैड्रिड की तरफ से क्रिस्टियानो ने कई सारे फुटबॉल टूर्नामेंट में हिस्सा लेकर इस क्लब को जीत दिलवाई है। साल 2016 से लेकर साल 2017 तक रोनाल्डो ने इस क्लब की ओर से खेलते हुए कुल 42 गोल किए हुए हैं और इस टीम को लीड भी किया है। क्रिस्टियानो को मिले अवार्ड और इनके द्वारा बनाए गए रिकॉर्ड के बारे में जानकारी। अवार्ड्स एंड रिकॉर्ड्स। क्रिस्टियानो ने इंटरनेशनल फुटबॉल मैचों में हमेशा बेहतरीन प्रदर्शन दिया है और इस समय इन्होंने कई सारे इनाम अपने नाम कर लिए हैं, जो कि इस प्रकार हैं।
वार्ड के नाम। किस साल मिले award? Ballon d'Or Ballon d'Or 2008। यूरोपीय गोल्डन शूज 2008 और 2011। FIFA world player of the year 2009। Pichichi trophy Pichichi trophy 2014 2011। UEFA best player in Europe award 2014। FIFA Puskas पुरस्कार फीफा पुस्कास अवार्ड 2009। PFA player player of the year 2007 2006। Goal 50 2012 2018। Premier league golden boot 2007। Premier league player of the month दो शून्य शून्य आठ दो शून्य शून्य छः। UEFA team of the year 2012 2011 2010। PFA team of the year 2008 2007 2006। PFA young player of the year 2006। Bravo पुरस्कार 2004। Trofeo Alfredo Di Stefano Trofeo Alfredo Di Stefano 2011। सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय एथलीट ईएसपीवाई पुरस्कार 2014। FWA footballer of the year दो शून्य शून्य सात दो शून्य शून्य छः। Premier league player of the season दो शून्य शून्य सात दो शून्य शून्य छः। BBC overseas sports personality of the year 2014। UEFA club footballer of the year 2007। World soccer player of the year 2008। Sir Matt Busby player of the year Sir Matt Busby player of the year 2007 2006 2003। La Liga player of the month La Liga player of the month 2013। FIFA Ballon d'Or FIFA Ballon d'Or 2014। PFA fans player of the year 2007 2006। UEFA Champions League top goal scorer UEFA Champions League top goal scorer 2014, 2013, 2008 FIFA FIFPro world eleven 2012, 2011, 2010 LPF most valuable player 2013 FIFPro special young player of the year 2005, 2004 Milliyet sports award for world athlete of the year 2014 IFFHS world best top division goal scorer 2013 UEFA Champions League forward of the year 2017 Cristiano द्वारा बनाए गए रिकॉर्ड। Times Ballon d'Or Ballon d'Or award football खेल जगत का सबसे उच्च अवार्ड है। इस अवार्ड को क्रिस्टियानो ने कुल पांच बार जीता हुआ है और इसी के साथ क्रिस्टियानो इकलौते ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने पांच बार ये अवार्ड जीत रखा है। टाइम्स पांच बार world soccer player of the year पुरस्कार जीतने का भी रिकॉर्ड क्रिस्टियानो के नाम है। टाइम्स क्रिस्टियानो पहले ऐसे फुटबॉलर भी हैं जिन्होंने प्रोफेशनल लीग के लगातार दो सत्रों में 40 गोल किए हुए हैं। टाइम्स क्रिस्टियानो ने लगातार हुई शीर्ष पांच लीग में 50 गोल किए हुए हैं और इनका ये रिकॉर्ड तोड़ना काफी मुश्किल है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो के खेल से जुड़ी जानकारी। टाइम्स क्रिस्टियानो रोनाल्डो वर्ल्ड के सबसे फेमस फुटबॉल खिलाड़ी हैं जिन्होंने अभी तक अपने करियर में कुल छह सौ चौवन गोल किए हुए हैं। टाइम्स क्रिस्टियानो जब बॉल को हिट करने के लिए कूदते यानी जंप लगाते हैं तो उस जंप को लगाने के लिए ये चीते से भी अधिक ताकत का इस्तेमाल करते हैं। टाइम्स क्रिस्टियानो फ्री किक मारते समय 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ते हैं, जो कि काफी अधिक रफ्तार है। टाइम्स क्रिस्टियानो ने अपने सिर की मदद से कुल 107 गोल किए हुए हैं, जिनमें से पैंसठ गोल इन्होंने रियल मैड्रिड की ओर से खेलते हुए किए हुए हैं। टाइम्स क्रिस्टियानो ने जब फुटबॉल खेलना शुरू किया था तो उस समय इन्होंने अपना वजन थोड़ा बढ़ा लिया था, क्योंकि कम वजन होने के कारण ये फुटबॉल खेलते समय अपनी रफ्तार को काबू नहीं कर पा रहे थे। क्रिस्टियानो का look, Cristiano Ronaldo's look. Cristiano की पर्सनालिटी काफी अच्छी है। इन्होंने काफी अच्छे तरीके से खुद को मेंटेन करके रखा हुआ है और ये रोज जिम किया करते हैं। नीचे इनके लुक के बारे में जानकारी दी गई है।
रंग कलर गेहुआ। लंबाई हाइट छः एक फीट इंच। वजन वेट इक्यासी kilo. Body size body measurements. छाती चेस्ट तैंतालीस इंच। कैमर वेस्ट तैंतीस इंच। बिसेप्स बाइसेप्स चौदह इंच। जूतों का नंबर शू साइज दस इंच। क्रिस्टियानो रोनाल्डो द्वारा किए गए नेक कार्य social worker. Times Cristiano Ronaldo एक सफल खिलाड़ी होने के अलावा एक समाज सेवक भी हैं। ये कई तरह की समाज सेवाओं से भी जुड़े हुए हैं और समय समय पर चैरिटी करते रहते हैं। टाइम्स क्रिस्टियानो हर साल रक्तदान करते हैं और ये लोगों को रक्तदान करने के लिए प्रोत्साहित भी किया करते हैं। टाइम्स साल 2012 में क्रिस्टियानो ने इन्हें मिले हुए गोल्डन बूट अवार्ड को नीलाम कर दिया था और इस नीलामी से जो भी पैसे इन्हें मिले थे, इन्होंने उन पैसों से गाजा में एक स्कूल बनवा दिया था। टाइम्स क्रिस्टियानो हमेशा से ही लोगों की मदद करने के लिए तैयार रहते हैं और इन्होंने एक नौ साल के बच्चे के कैंसर का पूरा खर्चा उठाया था। क्रिस्टियानो रोनाल्डो की girlfriend, girlfriends. Times Cristiano Ronaldo का नाम कई लड़कियों के साथ जोड़ा गया है और इन्होंने कई अभिनेत्रियों और मॉडल्स को डेट भी किया हुआ है। टाइम्स क्रिस्टियानो की कई सारी गर्लफ्रेंड रह चुकी हैं और इनकी गर्लफ्रेंड के नाम इस प्रकार हैं: करीना फेरो, पुर्तगाली मॉडल, जॉर्डन जाडेल, ब्राजील मॉडल, मेर्चे रोमेरो, पुर्तगाली मॉडल, सोराया चाफ्स, पुर्तगाली मॉडल, मिया जुडेकन, जेम्मा स्टोरे, टाइस, Gemma Atkinson, British super model, Bipasha Basu, Nereida Gallardo, Paris Hilton, Kim Kardashian, Irina और जॉर्जिना रोड्रिगेज। टाइम्स इस वक्त क्रिस्टियानो जॉर्जिना रोड्रिगेज को डेट कर रहे हैं और इन दोनों को सबसे पहले एक साथ साल 2016 में देखा गया था। जॉर्जिना रोड्रिगेज का रिलेशनशिप क्रिस्टियानो के साथ साथ उनके बच्चों के साथ भी काफी अच्छा है और अक्सर इन्हें क्रिस्टियानो के बच्चों के साथ देखा गया है। इसके अलावा ये क्रिस्टियानो के एक बच्चे की मां भी हैं। टाइम्स माना ये भी जा रहा है कि क्रिस्टियानो जल्द ही जॉर्जिना रोड्रिगेज से विवाह भी करने वाले हैं और हाल ही में क्रिस्टियानो की मां ने भी एक इंटरव्यू में क्रिस्टियानो के जल्द ही शादी करने की हिंट दी थी। क्रिस्टियानो रोनाल्डो की पसंदीदा चीज़ों के बारे में जानकारी। लाइक्स। क्रिस्टियानो रोनाल्डो एक आम व्यक्ति की तरह अपना जीवन जीते हैं और इनको पुर्तगाली खाना खाना काफी पसंद है।
पसंदीदा खाना, फेवरेट फूड। पुर्तगाली फूड बाकलाव एब्राज बकैलहो अब्राज। पसंदीदा फल, फेवरेट फ्रूट। पसंदीदा स्वीट डिश, फेवरेट डेजर्ट। पसंदीदा फुटबॉल खिलाड़ी, फेवरेट प्लेयर। Luis Figo. पसंदीदा रंग, फेवरेट कलर। सफेद। पसंदीदा film, favourite film. The Sixth Sense. Cristiano Ronaldo के साथ जुड़े विवाद, कंट्रोवर्सी। क्रिस्टियानो जितने प्रसिद्ध फुटबॉलर खिलाड़ी हैं, उतने ही ये विवादों से भी घिरे रहते हैं। हालांकि इन विवाद का असर कभी भी इनके करियर पर नहीं पड़ा है। लगा था रेप का आरोप। साल 2005 में क्रिस्टियानो पर रेप करने का आरोप भी लगा था और वो इस आरोप में गिरफ्तार भी किए जा चुके हैं। हालांकि गिरफ्तार होने के थोड़ी देर बाद ही पुलिस ने क्रिस्टियानो को छोड़ दिया था और कुछ समय बाद उन पर ये आरोप लगाने वाली लड़की ने इन आरोपों को वापस भी ले लिया था। इस विवाद के कारण क्रिस्टियानो की इमेज पर काफी बुरा असर भी पड़ा था। क्लब में शराब पीने से जुड़ा विवाद। साल 2008 में डेली मिरर ने अपने अखबार में एक खबर छापी थी और उस खबर में कहा गया था कि क्रिस्टियानो ने एक क्लब में जाकर वहां पर काफी अधिक शराब का सेवन किया था। ये खबर छपने के बाद क्रिस्टियानो के फैंस को काफी धक्का पहुंचा था क्योंकि क्रिस्टियानो शराब का सेवन नहीं किया करते थे। हालांकि ये खबर बाद में झूठी निकली थी और डेली मिरर ने कंपनसेशन देने के साथ साथ क्रिस्टियानो से इस खबर को छापने को लेकर माफी भी मांगी थी। क्रिस्टियानो के बेटे की मां से जुड़ा विवाद। क्रिस्टियानो के बेटे क्रिस्टियानो रोनाल्डो जूनियर की असली मां की पहचान को लेकर भी काफी विवाद हुआ था। कहा जाता है कि क्रिस्टियानो के इस बच्चे को 20 साल की युवती ने जन्म दिया था और इस युवती से क्रिस्टियानो ने अपने बच्चे की कस्टडी पैसे देकर ले ली थी। तीसवां जन्मदिन मनाने से जुड़ा विवाद। क्रिस्टियानो की टीम इनके तीसवें जन्मदिवस के दिन हुए एक मैच को हार गई थी, लेकिन मैच हारने के बाद भी क्रिस्टियानो ने अपने जन्मदिन को काफी धूमधाम से सेलिब्रेट किया था, जिसके कारण इनका काफी क्रिटिसिज्म हुआ था और इनके फैंस इनसे काफी नाराज हो गए थे। क्रिस्टियानो के पास कुल संपत्ति Cristiano Ronaldo net worth and assets. Cristiano दुनिया के सबसे अमीर खिलाड़ी हैं और इन्होंने अपने खेल और कई विज्ञापनों के जरिए कई सारे पैसे कमा रखे हैं। इसके अलावा क्रिस्टियानो का सी आर सात नाम का एक ब्रांड भी है और इस ब्रांड के तहत कई तरह के सामानों को बेचा जाता है।
Net Worth राशि आधार वेतन बेस सैलरी डॉलर बावन दशमलव छह मिलियन। ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर मिलने वाली राशि ब्रांड एंडोर्समेंट फी डॉलर सत्ताईस मिलियन। पेंटहाउस पेंटहाउस डॉलर सात दशमलव दो मिलियन। जेट जोट डॉलर सत्रह मिलियन। लग्जरी कारें लग्जरी कार्स BMW M छः मर्सिडीज बेंज और ऑडी फेरारी। आयकर इनकम टैक्स। निवेश इन्वेस्टमेंट्स। कुल Net Worth Net Worth 330 million dollar. Cristiano Ronaldo से जुड़ी रोचक बातें, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। टाइम्स क्रिस्टियानो ने अपनी बॉडी पर किसी भी तरह का टैटू नहीं बनवाया हुआ है, क्योंकि अधिकतर देशों में जिन लोगों ने अपने बॉडी पर टैटू बनवाए होता है, उनके खून की जांच रक्तदान देने से पहले की जाती है। और ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि टैटू बनवाने के दौरान खून संक्रमण संबंधी बीमारी होने का खतरा अधिक होता है। टाइम्स क्रिस्टियानो की मां इन्हें बचपन में क्राई बेबी के नाम से पुकारा करती थी क्योंकि फुटबॉल खेलते टाइम बचपन में जब इनके साथियों द्वारा इनको पास नहीं दिया जाता था तो ये रोना स्टार्ट कर देते थे। टाइम्स क्रिस्टियानो अपने बच्चों के साथ काफी समय बिताया करते हैं और अक्सर ये अपने बड़े बेटे को अपने साथ कई अवार्ड फंक्शन में भी लेकर आया करते हैं। टाइम्स क्रिस्टियानो की वैल्यू का अंदाज़ा इसी चीज़ से लगाया जा सकता है कि ये 45 घंटे में 8 करोड़ रुपए तक की कमाई कर लेते हैं। क्रिस्टियानो की पहचान केवल एक खिलाड़ी तक ही सीमित नहीं है और ये अपने समाज कार्यों के लिए भी काफी जाने जाते हैं। क्रिस्टियानो समय समय पर लोगों की मदद करने के लिए पैसे भी दान किया करते हैं और इन्होंने सीरिया देश के खराब हालातों को सुधारने के लिए भी लोगों से अपील की थी। साथ ही ये हमेशा अपने खेल के प्रति पूरी तरह से समर्पित भी रहते हैं और अपनी टीम को हर मैच जिताने की कोशिश करते हैं।